Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Paper Hacker। आज मैं आपके लिए लेकर प्रस्तुत हूँ वस्तुनिष्ठ एवं अतिलघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है, वेरी शॉर्ट या objective type question, objective type question, ठीक है, इनको हम करेंगे ये ये। तो आज हमने कम से कम लगभग 80 से इक्यासी ये क्वेश्चन हैं हमारे पास। अगर आप इन सभी को अच्छे से पढ़ लेते हैं, ठीक है, समझ लेते हैं, तो इसके बाहर कोई भी आपका क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। मैं आपको सभी आठ यूनिट्स के जितने भी आपके objective हैं या वेरी शॉर्ट क्वेश्चन हैं वो सभी कराऊंगा, ठीक है। तो आज के हमने पहले सीजन में आपको एक से लेकर चार यूनिट तक के जितने भी MCQs हैं वो सब कराएंगे, ठीक है। MCQs BSc 1 आपका है और पार्ट भी सेमेस्टर आपका कौन सा है, ये भी सेमेस्टर आपका वन है, ठीक है। अगर आप हमारे YouTube channel पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब सब्सक्राइब कर दें और साथ ही बेल आइकन को दबा दें, जिससे कि आपके हमारे सभी वीडियोज़ का नोटिफिकेशन प्राप्त कर सकेंगे। और अगर आपको इन सभी जो हमने पढ़ाया अब तक या आज हम जो क्लास लेंगे इसका अगर आपको पीडीएफ फॉर्म चाहिए, ठीक है, पीडीएफ फॉर्म चाहिए तो इसी वीडियो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको इसका लिंक मिल जाएगा, इसका लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, जिससे कि आपकी पढ़ाई कंटिन्यू चलती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का सेशन। क्वेश्चन हमारा पहला है यूनिट फर्स्ट। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि मतलब क्या इस कह रहा है प्रत्येक चार विकल्प दिए गए हैं जिनमें से केवल एक सही है, सही विकल्प चुनकर अपनी उत्तर पुस्तिका में लिखना होगा आपको, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, कह रहा है क्रोमियम, क्रोमियम का परमाणु क्रमांक चौबीस है, इसका मतलब बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या हो, इसका बाह्य इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा, मतलब इसके बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉनिक किस तरह से फिल करे जाएंगे, ठीक है। तो जिस इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है हमारा, जो हमारे इलेक्ट्रॉन होते हैं उनको हम एस पी डी और एफ ऑर्बिटल में भरते जाते हैं, वही क्या कहलाता है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, किस रूप में, ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में। तो इसका आपका हो जाएगा थ्री डी फोर और फोर एस टू, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास आपने पढ़ा होगा ट्वेल्थ में, तो इसका ये हो जाएगा, ठीक है। लेकिन <clears throat> यहाँ देखो आपके डी में कितने इलेक्ट्रॉन है, चार, होने कितने चाहिए, दो तीन चार पाँच, पाँच या दस, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, पाँच होने चाहिए या इसमें दस हो, यानी कि वही कक्षक या वही परमाणु सबसे ज़्यादा स्थायी होते हैं जिनके कक्षक जो होते हैं वो पूरी तरह से या तो भरे हों या तो पूरी तरह से कैसे भरे हों, आधे भरे हों। तो अगर इसमें इसमें हमारे पास कितने हैं, डी में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, चार इलेक्ट्रॉन हैं, अगर इसमें एक इलेक्ट्रॉन और आ जाए तो ये कैसा होगा, मोर स्टेबल हो जाएगा, ठीक है। तो यही इलेक्ट्रॉन कहाँ से आ जाएगा, जो फोर एस में टू है, तो ये भी कब मोर स्टेबल हो जाएगा, इसके पास अगर एक रह जाएगा तो ये भी मोर स्टेबल हो जाएगा, इसका कहाँ पहुंच जाएगा, एक एक पहुंच जाएगा आपका डी में, ठीक है। तो दोनों कैसे हो जाएंगे, मोर स्टेबल हो जाएंगे। तो four three D three D four four S two ना होकर इसका क्या होता है आपका, इसका ये होता है three D five, three D five four S one, तो इसका ये हो जाएगा, ठीक है, आपका चौथा आंसर।
दूसरा कह रहा है किसी आवर्त सारणी, किसी अणु में किसी परमाणु का इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करने का गुण क्या कहलाता है? यानी कि कोई भी परमाणु है जो इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर खींच रहा है, उसका, उस गुण को हम क्या कहते हैं? उस गुण को हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन ऋण विद्युतता, यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। जितनी ज़्यादा होगी वही इलेक्ट्रॉनों को उतनी ही तेजी से अपनी ओर आकर्षित करेगा, ठीक है। तो इसका क्वेश्चन आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड आपका इलेक् विद्युत ऋणात्मकता, ऋण विद्युतता, सॉरी ऋण विद्युतता। थर्ड क्वेश्चन हमारा कह रहा है किसी उदासीन या आयनिक गैसीय विलगित परमाणु के बाह्य कोश में से, बाह्य कोश से एक इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए आवश्यक ऊर्जा को क्या कहते हैं? कोई ऐसा निकाय है, यानी कि कोई ऐसा परमाणु है हमारे पास जिसकी अगर हम बाह्य कोश में से एक इलेक्ट्रॉन को निकाल लें, किसी एक इलेक्ट्रॉन को अगर हम निकालेंगे तो उसको हम क्या कहेंगे? उसको निकालने के लिए हम क्या कहते हैं, उससे इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए हमें जो ऊर्जा खर्च करनी पड़ेगी वो क्या कहलाता है हमारा आयनन विभव, ठीक है। इलेक्ट्रॉन निकल जाएगा तो उस पर कैसा आ जाएगा, पॉजिटिव का चार्ज आ जाएगा, ठीक है। तो उसको क्या कहेंगे, आयनन विभव कहलाती है हमारी, ठीक है। उसको हम क्या कहते हैं, ऊर्जा को आयनन विभव। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, सी हो जाएगा थर्ड वाले का। फोर्थ देखते हैं क्या कह रहा है, कह रहा है विलगित उदासीन गैसीय परमाणु की निम्नतम ऊर्जा उस परमाणु की निम्नतम ऊर्जा अवस्था में उसके संयोज कोश, संयोजक कोश में एक इलेक्ट्रॉन जोड़ने पर मुक्त ऊर्जा उस परमाणु की कहलाती है। अभी हमने इलेक्ट्रॉन निकाला था तो उसको क्या कह रहे थे, आयनन विभव। अब हमें क्या करना है, इलेक्ट्रॉन उसके कोश में डालना है। जब इलेक्ट्रॉन कोश में डाला जाता है तो उसको हम क्या कहते हैं, तो वो हमारी कहलाती है इलेक्ट्रॉन बंधुता। क्या कहलाती है, इलेक्ट्रॉन बंधुता, यानी कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, ठीक है। हमने अभी क्वेश्चन करेंगे इसका लॉन्ग वाला, उसमें हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, पहला हो जाएगा। फिफ्थ की अगर हम बात करें तो कह रहा है गैसीय धनायनों तथा गैसीय ऋणायनों की निश्चित संख्या के संकुलित होकर एक ग्राम मोल आयनिक क्रिस्टल बनने में मुक्त ऊर्जा को क्या कहते हैं। अब देखो यहाँ पर जो आयनिक ऊर्जा है वो हमारी कैसे हो रही है, मुक्त हो रही है, तो उसको हम क्या कहेंगे, जो ऊर्जा हमारी मुक्त हो रही है उसको हम कहते हैं जालक ऊर्जा। क्या कहते हैं, जालक ऊर्जा कहते हैं, ठीक है। धनायन कैसा होगा, गैसीय धनायन होगा या गैसीय ऋणायन होगा, ठीक है। निश्चित संख्या से दोनों की संख्या कैसी होगी, बराबर होगी, ठीक है। अगर ये हमारा एक गैसीय परमाणु है और ये हमारा क्या दूसरे गैसीय परमाणु है, ठीक है, तो इनकी संख्या कैसी होनी चाहिए, बराबर होनी चाहिए, ठीक है। और उनका मोल कितना होना चाहिए, एक ग्राम मोल होना चाहिए। तो उसमें से हम क्या करेंगे, क्रिस्टल बनने में मुक्त ऊर्जा को क्या कहते हैं, जालक ऊर्जा कहते हैं, ठीक है, लैटिस एनर्जी इसको कहते हैं। नेक्स्ट हमारा सिक्स क्वेश्चन है। सिक्स क्या कह रहा है, सिक्स क्वेश्चन कह रहा है, कह रहा है संयोजकता कोश में उपस्थित एस ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन युग्म के बंध बनाने में भाग न लेने की प्रकृति को क्या कहते हैं। यानी कि संयोजकता कोश में बाहरी कोश के एस ऑर्बिटल में कोई इलेक्ट्रॉन उपस्थित है युग्म, अगर वो बंध बनाने में भाग नहीं ले रहा है तो हम उसको क्या कहेंगे, उसको हम कहेंगे अक्रिय युग्म प्रभाव। क्या कहेंगे? अक्रिय युग्म प्रभाव, यानी कि उसके बाहरी कोश में दो इलेक्ट्रॉन है लेकिन ये बंध बनाने में भाग नहीं लेगा, इसको हम कहेंगे अक्रिय युग्म प्रभाव। ठीक है, अगला हमारा सेवंथ क्वेश्चन है, कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा फ्लोराइड नहीं पाया जाता है? कौन सा फ्लोराइड नहीं पाया जाता है? पी सी एल फाइव आपने देखा होगा पाया जाता है, पी सी एल थ्री भी पाया जाता है, लेकिन अगर हम बात करें एन एच थ्री की, ये भी हमारा पाया जाता है, लेकिन एन एच फाइव ये आपका नहीं पाया जाता, क्योंकि यहाँ पर F N F N F की अगर हम बात करें तो हमारा ये नहीं पाया जाता, क्योंकि इन दोनों के बीच में जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है वो कैसी है, बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होगी, इसका ज़्यादा होगी, इसकी कम होगी, इसकी ज़्यादा होगी, इसकी कम होगी, इसकी ज़्यादा होगी, लेकिन यहाँ पर इन दोनों की ज़्यादा है। ठीक है, इसलिए ये नाइट्रोजन है फ्लोरीन के साथ में केवल तीन ही बॉन्ड बनाएगा, तो आंसर क्या हो जाएगा हमारा एन एफ फाइव, ये नहीं पाया जाता है। अगला क्वेश्चन हमारा कह रहा है, कह रहा है किसी परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्याएं समान नहीं हो सकती हैं, यह नियम किसके अंतर्गत आता है? यह किस नियम के अंतर्गत आता है? या इसको पूछ सकता है कि किसी भी परमाणु में किन्हीं दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्याएं समान नहीं हो सकती हैं, समान नहीं हो सकती, यह नियम कहलाता है। तो यह नियम क्या कहलाता है हमारा कि कोई भी हमारा परमाणु है उसकी चारों जो क्वांटम संख्याएं हैं वो आपकी बराबर नहीं हो सकती, यह नियम क्या कहलाता है? ये आपका नियम कहलाता है पाउली का नियम। किसका कहलाता है? पाउली का नियम। चारों क्वांटम संख्याएं आपकी एन, एल, एम और एस, ये चारों क्वांटम संख्याएं आपकी समान नहीं हो सकती, ठीक है, इसको कहते हैं पाउली का नियम। नेक्स्ट हमारा है, कह रहा है क्रोमियम में क्रोमियम में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या है? तो अभी हमने देखा था कि जो हमारा क्रोमियम का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास था डी फाइव और four S two sorry four S one, इसमें अगर हम अयुग्मित इलेक्ट्रॉन देखें तो डी में कितने हैं, एक दो तीन चार पाँच, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ और एक यहाँ, पांच इलेक्ट्रॉन हो गए ये डी में, सब अयुग्मित हैं, और एक इलेक्ट्रॉन आपका एस में होगा तो छह इलेक्ट्रॉन हो गए। तो हम कह सकते हैं कि क्रोमियम में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी होगी, छह होगी, ठीक है। अगला कह रहा है लिथियम का रसायन मैग्नीशियम से बहुत अधिक समान है, यानी कि लिथियम का जो केमिकल प्रॉपर्टी है वो मैग्नीशियम से बहुत अधिक यानी कि समानता रखती है, यद्यपि ये विभिन्न समूहों में रखे जाते हैं। जब इनको कौन से समूहों में रखा जाता है तब इन दोनों की जो है रासायनिक प्रकृति बहुत ज़्यादा आपस में समान रखती है। तो हम कह सकते हैं कि ये जो हमारा है रासायनिक प्रकृति समान कब होगी, कह रहा है दोनों आवेशों का अनुपात लगभग समान होना चाहिए, यानी कि दोनों आवेश हैं, मान लो लिथियम लिथियम प्लस और मैग्नीशियम प्लस, तो इनका आवेश कैसा होना चाहिए, लगभग बराबर होना चाहिए, तभी इनकी प्रकृति कैसी होगी, समान होगी, ठीक है। अगला कह रहा है हमारा चुंबकीय चुंबकीय क्वांटम दर्शाता है। तो चुंबकीय क्वांटम क्या दर्शाता है आपका, जैसे कि आपने पीछे पढ़ा था कि चुंबकीय क्वांटम में हमने देखा था कि जो हमारे ऑर्बिटल्स होते हैं उन्हीं की।
उन्हीं की गति को दर्शाता है। किसको दर्शाता है? अंतरिक्ष में ऑर्बिटल के विन्यास को दर्शाता है, यानी कि ऑर्बिटल का विन्यास किस तरह का है, ठीक है। तो इसी को दर्शाता है कौन? चुंबकीय क्वांटम संख्या। नेक्स्ट हमारा है, कह रहा है डी ब्रोगली समीकरण लागू होता है। तो डी ब्रोगली जो समीकरण था, एक डी ब्रोगली नाम का वैज्ञानिक था, उसने एक समीकरण प्रस्तुत की थी जिसको कहते हैं डी ब्रोगली। तो ये किस पर लागू होता है? ये सभी गति जो परमाणु होते हैं उसमें कणों कण वो गति करते रहते हैं या उनकी पिंडों की गति पर क्या करता है, ये लागू होता है। उन समस्त कणों या पिंडों की गति में जो गति में है, चाहे कण हो या चाहे वो पिंड हो, कैसे हो, गतिशील होंगे, ठीक है, तभी उनकी गति में कौन सा लागू होगा आपका डी ब्रोगली समीकरण यहाँ पर आपका लागू हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला कौन सा तत्व है? तो ऐसा कौन सा तत्व है जिसकी इलेक्ट्रॉन बंधुता कितनी है? शून्य है। तो शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता किसकी हो जाएगी? अब आपकी हो जाएगी ये बी की, ठीक है। इलेक्ट्रॉन बंधुता यानी कि इलेक्ट्रॉन डालने पर आपको कोई एनर्जी अगर देनी पड़ती तो वही क्या कहलाती है हमारी इलेक्ट्रॉन बंधुता, ठीक है। किसी परमाणु में अगर हम इलेक्ट्रॉन को डालते हैं तो वही क्या, जितनी ऊर्जा हमें यहाँ से मिलती है ऊर्जा को ही हम कहते हैं इलेक्ट्रॉन बंधुता। तो बी बी ई में इलेक्ट्रॉन डालने पर आपको बहुत कम क्या मिलेगी, बहुत कम ऊर्जा प्राप्त होगी, इसलिए हम क्या कहेंगे तो शून्य इलेक्ट्रॉन बंधुता, ठीक है। तो किसकी होगी, बी ई की हो जाएगी। अगर हम बात करें, कह रहा अगला फोर्टीन क्वेश्चन है, एक एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है, एक एंगस्ट्रॉम के बराबर होता है दस की घात माइनस आठ मीटर, दस की घात माइनस आठ मीटर, सॉरी दस की घात माइनस दस मीटर होता है, दस की घात माइनस दस मीटर होता है एक एंगस्ट्रॉम में। अच्छा, नेक्स्ट कह रहा है एच टू ओ टू में ओ टू की ऑक्सीकरण संख्या है, एच टू ओ टू में ओ टू की ऑक्सीकरण संख्या, ये हो जाएगा आपका एच टू और ये ओ टू। तो जहां पर हाइड्रोजन ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड बनेगा और ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में सिंगल बॉन्ड होगा और बकाया ये जो अगला बॉन्ड है ये किसी से किसी किस किस परमाणु से जुड़ा है सिंगल बॉन्ड द्वारा, डजेंट मैटर, ठीक है, किसी परमाणु से जुड़ा हो, लेकिन यहाँ पर अगर ये ऑक्सीजन ऑक्सीजन के बीच में एक बॉन्ड आ जाता है तो वो क्या दर्शाता है, ऑक्सीडेशन उसकी कितनी आ जाती है, माइनस की वन आ जाती है। यहाँ पर कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। आप इसको निकाल भी सकते हैं, ठीक है। इसको जिसकी हमें निकालनी है उसकी क्या मान लेंगे, एक्स। तो हाइड्रोजन आइटम कितने हैं, दो, यहाँ पे मान लो एक्स प्लस ऑक्सीजन आइटम दो, ऑक्सीजन की निकाल रहा तो टू एक्स प्लस हाइड्रोजन कितने हैं, दो, तो एक हाइड्रोजन की कितनी है, एक, तो दो हो जाएगी। यहाँ बराबर क्या होता है, जीरो, तो टू एक्स इक्वल टू इसको इधर ले जाओ, दो को माइनस का हो जाएगा, तो x बराबर क्या हो जाएगा आपका माइनस दो बटे दो, इसको काट दो तो कितना आ जाएगा आपका माइनस का एक आ जाएगा, इसलिए क्या हो जाएगी ऑक्सीजन की माइनस एक हो जाएगी। नेक्स्ट कह रहा है कौन सा कार्बन समस्थानिक कार्बन डेटिंग में प्रयोग होता है। तो कार्बन का ऐसा कौन सा समस्थानिक है जो कार्बन डेटिंग में प्रयोग होता है। समस्थानिक वो होते हैं जिनका परमाणु क्रमांक तो बराबर होता है लेकिन परमाणु द्रव्यमान कैसा होता है, भिन्न भिन्न होता है, वो क्या कहलाते हैं हमारे समस्थानिक कहलाते हैं, ठीक है।
तो इसकी अगर हम बात करें तो कार्बन 14 कार्बन समस्थानिक में, कार्बन समस्थानिक क्या है, कार्बन का कार्बन 14 समस्थानिक है जो कार्बन डेटिंग में प्रयोग किया जाता है। शुष्क बर्फ की अगर हम बात करें तो इसको हम क्या कहते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड कहते हैं, ठीक है, शुष्क बर्फ। अगला है ऑफबाउ सिद्धांत बताता है कि इलेक्ट्रॉन कक्ष में जाता है। तो ऑफबाउ ने क्या बताया था कि इलेक्ट्रॉन कक्ष में जाएगा, वो किस तरह से जाएगा, बढ़ती हुई ऊर्जा के क्रम में जाएगा, यही पढ़ा था हमने। तो इलेक्ट्रॉन कक्ष में बढ़ती हुई ऊर्जा के क्रम में भरे जाते हैं, ठीक है, तो इसका बी आंसर आपका हो जाएगा। ये वही है, Aufbau principle state that the electron enter the various orbitals in the order of increasing energy, ठीक है, बढ़ती हुई ऊर्जा के क्रम में एंटर करेगा। अगला है मार्शल अम्ल। मार्शल अम्ल, मार्शल अम्ल आप, आपका हो जाएगा ये डी वाला, H two S two O four, इसको क्या कहते हैं, परऑक्सी डाइसल्फ्यूरिक अम्ल। क्या कहते हैं इसको, परऑक्सी डाइसल्फ्यूरिक अम्ल, डाइसल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, तो आपका ये हो जाएगा मार्शल अम्ल। अगला है H माइनस आयन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा। भाई H, अगर हम हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पढ़ते हैं तो क्या होता है वन एस वन, लेकिन यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन और आ गया तो क्या हो जाएगा वन एस टू, तो इसका आपका हो जाएगा वन एस टू। ये देखो दूसरा वाला आपका ये यूनिट सेकंड आ गया, ठीक है। हम चार यूनिट इसमें कंप्लीट करेंगे और इन सभी ये जितने भी हम इसमें आज लगभग अस्सी एट्टी क्वेश्चंस हैं उन सभी का आपको अगर चाहिए पीडीएफ तो इसमें भी, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उसका लिंक मिल जाएगा जहां से आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और आपके सभी जितने भी अस्सी से इक्यासी क्वेश्चन हैं वो आप यहाँ से अच्छा से पढ़ लें और इसके बाहर कोई भी आपका क्वेश्चन बहुविकल्पीय नहीं आने वाला है, ठीक है। अगर आपने ये पढ़ लिए तो आप बहुविकल्पीय को छोड़ के नहीं आओगे पक्का। सेकंड कह रहा है नोडल तल में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना कितनी होती है, कितनी होती है भाई नोडल तल में इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना। नोडल तल हम कैसे कहते हैं, अभी हमने उस समय पढ़ा था, तो नोडल तल उसको कहते हैं जहां पर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना कितनी होती है, जीरो परसेंट होती है, यानी कि वहां पर कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं होता है, ठीक है। ये अगर किसी से क्या कर रहा था, अतिव्यापन कर रहा था, तो यहाँ पर जो नोडल प्लेन बनता है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पाए जाने की संभावना कितनी होती है, जीरो, इसमें इलेक्ट्रॉन आपके मिलते हैं। अच्छा, तो जहां पर इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जाते हैं नोडल प्लेन। दूसरा कह रहा है क्रोमियम में अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों की संख्या कितनी है, जैसा अभी हमने ऊपर पढ़ा था, कह रहा था छः, ठीक है, पांच आपको डी में मिलेंगे और एक कहाँ मिलेगा, फोर एस में मिलेगा। अगला कह रहा है अमोनिया अणु की आकृति होती है, अमोनिया अणु की आकृति कैसी होती है, एन एच थ्री तीन है, तो एन एच थ्री होने के कारण अमोनिया अमोनिया अणु की जो आकृति होगी वो कैसी हो जाएगी, वो आपकी हो जाएगी, देखो इस पे एक तो लोन पेयर रहता है, ठीक है, तो यहाँ पर आपके तीन हो जाएंगे हाइड्रोजन अणु, एक क्या हो जाएगा लोन पेयर। तो यहाँ पर ये देखो आपको कुछ पिरामिड जैसा दिखाई देता होगा, ये पिरामिड, ठीक है, तो इसकी क्या हो जाएगी पिरामिड, कहीं लिखा है ये डी आंसर, ठीक है, पिरामिडल हो जाएगी, पिरामिड की तरह।
नेक्स्ट हमारा कह रहा है कि निम्न में किसका आयनन विभव सबसे अधिक है। तो आयनन विभव किसका होता है भाई, इलेक्ट्रॉनों को निकालने में जो ऊर्जा खर्च होती है उसे हम कहते हैं आयनन विभव। तो इलेक्ट्रॉन देखो कहाँ से कितनी देर में निकलेगा और कितने इलेक्ट्रॉन निकलेंगे, तो आयनन विभव किसका हो जाएगा आपका, यहाँ पर अगर हम बात करें नाइट्रोजन की, किसकी, नाइट्रोजन की। नाइट्रोजन के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, पांच इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है, दो कामा पाँच। <clears throat> और ये कैसा होता है, थोड़ा मोस्टली इलेक्ट्रोनेगेटिव होता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑक्सीजन, ऑक्सीजन इससे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव है, सबसे ज़्यादा क्या होता है फ्लोरीन, सॉरी, फिर ऑक्सीजन, फिर नाइट्रोजन, ये होता है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस। तो ये कम इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, ऑक्सीजन ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा, मतलब ये इलेक्ट्रॉन को खींच के रखेगा। तो ये क्या होगा, किसका आयनन विभव ज़्यादा है, तो नाइट्रोजन का आयनन विभव आपका यहाँ पर ज़्यादा हो जाएगा। फिफ्थ कह रहा है निष्क्रिय गैस की विद्युत ऋणात्मकता होती है, जो अक्रिय गैसें होती हैं भाई उनकी विद्युत ऋणात्मकता कैसी होगी, शून्य हो जाएगी, ठीक है, उनको कोई मतलब ही नहीं है, इलेक्ट्रॉन जाए या आए, वो ना रिसीव करते हैं और ना ही अपना इलेक्ट्रॉन इजीली देते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रॉन क्या है, तो भी देखो इलेक्ट्रॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन कण भी होता है, इलेक्ट्रॉन हमारा वेव भी होता है, तो हम कह सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन क्या है, इलेक्ट्रॉन सभी है, ठीक है, ऑल ऑफ these. तो डी आंसर आपका यहाँ पर हो जाएगा इलेक्ट्रॉन। <clears throat> कह रहा है हाइड्रोजन क्या है, तो हाइड्रोजन हमारा एक गैस है, हाइड्रोजन हमारा क्या है, एक गैस है। अगला कह रहा है सबसे अधिक सर्वाधिक विद्युत ऋणी तत्व है, पूरी आवर्त सारणी में सबसे ज्यादा अगर विद्युत ऋणी तत्व की हम बात करें तो क्या होता है हमारा फ्लोरीन, फ्लोरीन सबसे ज्यादा विद्युत ऋणी तत्व है, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित तत्वों में से कौन सा तत्व क्रियाशील होता है, तो सबसे ज्यादा क्रियाशील तत्व कौन सा होता है, हमारे जो एस ब्लॉक के तत्व होते हैं, ठीक है, फर्स्ट और सेकंड ग्रुप के जो हमारे एलिमेंट होते हैं वो सभी कैसे होते हैं, सबसे ज़्यादा एक्टिव होते हैं, सबसे ज़्यादा क्रियाशील होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है कह रहा है फ्लोरीन, फ्लोरीन एक प्रबल ऑक्सीकारक है, क्योंकि भाई ऑक्सीकारक है क्यों, क्योंकि यह बहुत छोटा होता है, कैसा होता है, यह बहुत छोटा होता है और इसके संयोजकता कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ, अगर डिटेल में जाऊँगा तो वीडियो आपका आ, मतलब ज़्यादा लंबा हो जाएगा, ठीक है। ये सब हमने पहले पढ़ रखा है, यानी कि जो हम लॉन्ग क्वेश्चंस कर रहे हैं उसमें कुछ रह भी गए हैं, अगर आप उन सभी को सटीक सटीक पढ़ते हो तो ये अपने आप खुद से लगा दोगे, जितने भी MCQs इसमें हैं आठ यूनिट्स में, कोई भी आप खुद से नहीं छोड़ोगे। मैं सिर्फ आपको एक्सप्लेन थोड़ा थोड़ा एक्सप्लेन करके बता रहा हूँ, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिटेल्स में पढ़ने की इसको ज़रूरत नहीं है। डिटेल में आप लॉन्ग क्वेश्चन पढ़िए, शॉर्ट लॉन्ग लॉन्ग क्वेश्चन पढ़िए और थोड़ा शॉर्ट पढ़ लीजिए, ठीक है, ये अपने आप से खुद ही हो जाएंगे। कह रहा है फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन की इलेक्ट्रॉन बंधुता का बढ़ता हुआ क्रम क्या है, तो इलेक्ट्रॉन बंधुता हम जानते हैं कि ऊपर से नीचे आने पर हमारी इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती जाती है, घटती है। ऊपर से नीचे अगर हम आएंगे तो इलेक्ट्रॉन बंधुता हमारी क्या हो जाएगी, घट जाएगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सबसे ज्यादा किसकी होगी, क्लोरीन की, उसके बाद किसकी होगी, फ्लोरीन की, उसके बाद किसकी होगी, ब्रोमीन की, उसके बाद किसकी होगी, आयोडीन की। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ये। नेक्स्ट हमारा कह रहा है एक्स ई एफ फोर का हाइब्रिड हाइब्रिडीकरण है, हाइब्रिडीकरण यानी कि हाइब्रिडाइजेशन इसका क्या है। तो अगर हम बात करें एक्स ई, एक्स ई के बाहरी कोश में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं, आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। और इससे कितने परमाणु जुड़े हुए हैं, चार परमाणु जुड़े हुए हैं, किसके, एफ के। तो ये कितने बंध बना लेगा, एक्स ई भाई चार तो बंध बना ले लेगा, एक दो तीन चार, और इस पे एक मान लो लोन पेयर रह गया, ठीक है। तो हम जानते हैं इलेक्ट्रॉन पेयर बराबर इलेक्ट्रॉन पेयर, यहाँ देख लो इलेक्ट्रॉन पेयर बराबर क्या होता है आपका bond pair plus lone pair. तो बॉन्ड पेयर कितने हैं इसमें, चार, प्लस लोन पेयर कितने हैं यहाँ पर, एक, तो कितने हो गए पांच। ये आपके इलेक्ट्रॉन पेयर हो गए। तो पांच इलेक्ट्रॉन पेयर कितने क्या बनाएंगे, एक एस का होगा और एस पी टू कितने हो गए, दो तीन, एस पी थ्री और एक डी। तो यहाँ पर एक एस का ऑर्बिटल होगा, तीन पी के और एक डी के, तो ये कितने हो जाएंगे पांच। तो यहाँ पर देख लो S P three D two क्या हो जाएगा इसका, S P three D two इसका जो है ऑप्शन आपका हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा थर्टीन कह रहा है निम्नलिखित में से कौन सा अंतरा हैलोजन यौगिक है। अंतरा हैलोजन मतलब हैलोजन के अंदर ही बना हुआ कौन सा यौगिक है, ये आपको जो है बताना है, ठीक है। तो अंतरा हैलोजन यौगिक वो होते हैं जो केवल हैलोजन्स के मिलने से ही बनते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सी एल एफ थ्री की, ठीक है, क्लोरीन और फ्लोरीन, ये क्या है हमारा अंतरा हैलोजन यौगिक है। क्वांटम संख्या, मुख्य क्वांटम संख्या क्या प्रकट करती है? मुख्य क्वांटम संख्या जो हमारी एन है ये क्या बताती है, ये हमारे कोश की संख्या को बताएगी, यानी कि पहला एस है, दूसरा एस है, तीसरा एस है, तो ये हमारी क्या बताती है, मुख्य क्वांटम संख्या कोषों की संख्या को भी प्रकट करती है। तो हम कह सकते हैं कि दी हुई ऊर्जा स्तर तथा नाभिक के कक्ष की दूरी को प्रकट करती है। भाई जब कोष बढ़ता जाएगा तो उसकी ऊर्जा भी बढ़ती जाएगी, तो किसी दी हुई कक्षा के ऊर्जा स्तर तथा नाभिक से उस कक्ष की दूरी को प्रकट करती है हमारी कौन, मुख्य क्वांटम संख्या एन। अगला हमारा कह रहा है कौन सा लुईस एसिड है। लुईस एसिड आपका कौन सा हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्टर क्या कहलाते हैं, लुईस एसिड कहलाते हैं। तो आपका होगा जिंक क्लोराइड, जेड एन और सी एल टू, ठीक है, सी एल टू। तो जिंक यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर रहा है, एक इलेक्ट्रॉन इस वाले को देगा, दूसरा इलेक्ट्रॉन इस वाले क्लोरीन को दे देगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, Lewis acid, zinc chloride. Next हमारा कह रहा है किस बंध का ध्रुवीकरण गुण अधिक है, यानी कि ऐसा कौन सा बॉन्ड है जिसमें ध्रुवीयता अधिक है, यानी कि पोलर ज़्यादा है, जिसपे पार्शली निगेटिव ज़्यादा आ जाएगा और पार्शली पॉजिटिव ज़्यादा आ जाएगा। तो सबसे ज़्यादा जो इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रोनिगेटिव जुड़ा होगा किसी भी दूसरे परमाणु से, वही कैसा हो जाएगा हमारा, मोस्ट पोलर हो जाएगा, ठीक है। तो ये मोस्ट पोलर हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, कार्बन और फ्लोरीन के बीच में बना बंध ये कैसा हो जाएगा, मोस्ट पोलर। भारी जल है, सभी जानते हैं डी टू ओ को भारी जल कहते हैं। डायमंड में किस प्रकार का बंध होता है, तो डायमंड में जो बंध होता है वो आपका कैसा होता है, सहसंयोजक। कैसा होता है, सहसंयोजक बंध आपका डायमंड में पाया जाता है, कोवेलेंट। अगर हम बात करें 19 की, कह रहा है एस एस यानी कि एस ऑर्बिटल और एस ऑर्बिटल में बंध नहीं है, ऐसा कौन सा है, ऐसा कौन सा इनमें से यौगिक है जिनमें एस एस बॉन्ड आपका जो है नहीं पाया जाएगा। तो यहाँ पर अगर हम बात करें एस टू और एस सेवन और ओ सेवन, ये एक ऐसा यौगिक है जिसमें एस एस ऑर्बिटल आपस में बंध नहीं बनाएंगे, या हम कह सकते हैं। अगला क्वेश्चन कह रहा है न्यूक्लियांश में होते हैं, तो न्यूक्लियांश में क्या होता है, किसी नाभिक में आपको क्या देखने को मिलता है, न्यूक्लियांश के किसी परमाणु के नाभिक में आपको क्या देखने को मिलता है, नाभिक में आपका प्रोटॉन लिखा रहता है और न्यूट्रॉन लिखा रहता है। तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन्स को हम क्या कहते हैं, नाभिक, न्यूक्लियांश कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन अनुचुंबकीय है, तो अनुचुंबकीय कौन होते हैं, जिनके बाहरी कोश में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, यानी कि एक एक इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं, वही क्या कहलाता है हमारा, अयुग्मित कहलाता है। तो यहाँ पर अगर हम अयुग्मित की बात करें तो आपका क्या हो जाएगा, नाइट्रोजन ऑक्साइड और नाइट ऑक्सीजन, ये NO और O2, NO और O2। हमने पहले ले, सेकंड लेक्चर में MOT की बात की थी, शायद सेकंड थर्ड लेक्चर था, उसमें हमने बताया था कि अयुग्मित और अयुग्मित इलेक्ट्रॉन क्या होते हैं तो क्या बनता है, और पेयरिंग पेयर इलेक्ट्रॉन होते हैं तो क्या बनता है। वहां से आप अयुग्मित चुंबकीय और अनुचुंबकीय को अच्छे से सीख सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले इसके लिए आपको क्या पढ़ना होगा, MOT। MOT से आप चुंबकीय, अनुचुंबकीय, प्रचुंबकीय सब सीख जाओगे। नेक्स्ट सेकंड हमारा कह रहा कह रहा है हाई हाइपोफास्फोरस अम्ल का अणुसूत्र है। तो हाइपोफास्फोरस जो होता है उसका सूत्र होता है H three P O three. क्या होता है, H three P O three, ठीक है। एच थ्री आपका पी ओ थ्री हो जाएगा हाइपोफास्फोरिक अम्ल का। पी ओ थ्री नहीं होता है यहाँ पर, शायद टू होता है, यहाँ पर ये सेवन लग रहा, एच थ्री ये होगा आपका H three P O two, ये हो जाएगा आपका हाइपोफास्फोरस अम्ल का सूत्र एच थ्री पी ओ टू, ठीक है। थर्ड यूनिट है, इसमें हम बात करेंगे, कह रहा है फोटोग्राफी में प्रयुक्त होने वाला सिल्वर है। तो फोटोग्राफी में प्रयुक्त कौन सा सिल्वर होता है, मतलब फोटो खींचने के बाद उसकी जो रील होती है उसको किस लवण में उसको, किस लवण में उसको धुला जाता है? तो इसकी अगर हम बात करें तो सिल्वर ब्रोमाइड होता है। क्या होता है? सिल्वर ब्रोमाइड होता है, जो फोटोग्राफी में यूज किया जाता है। नेक्स्ट हमारा कह रहा है निम्नलिखित में से कौन अधिकतम बंध कोण रखता है। अब इसमें ऐसा कौन सा मॉलिक्यूल है जिसका बॉन्ड एंगल सबसे ज़्यादा होगा? तो बॉन्ड एंगल सबसे ज़्यादा किसका होगा? लीनियर मॉलिक्यूल का, जिसमें तीन परमाणु होंगे, यानी कि एक केंद्रीय परमाणु, दो उससे लगे परमाणु रहेंगे। ठीक है, तो देख लो ऐसा कौन सा है, ए, ये BeCl2, क्या है? BeCl2, इसका बंध कोण सबसे ज़्यादा होगा, जो कि कितना होगा? 80 डिग्री, 180 डिग्री के आसपास। कह रहा अज्ञात यौगिक है, तो अज्ञात यौगिक कौन सा है? NCl3 भी आपका जो है, देखो PCl5 भी बन जाता है, PCl3 भी बन जाता है आपका। और अगर हम बात करें NCl5 की, तो ये NCl5 आपका नहीं बनता है। ठीक है, NCl5 नहीं बनता है, तो ये कैसा हो जाएगा हमारा? अज्ञात यौगिक हो जाएगा। ठीक है, अगला कह रहा है सबसे अधिक सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व का बाहरी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होता है? सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व का बाहरी इलेक्ट्रॉनिक विन्यास क्या होगा? हम जानते हैं कि हैलोजन हमारी सबसे कैसी होती हैं? विद्युत ऋणी तत्व होती हैं। ठीक ठीक है, क्लोरीन, फ्लोरीन, ब्रोमीन। तो इसका क्या होता है? NH2 और NP5, जिसके बाहरी कोश में कितने होंगे? सात इलेक्ट्रॉन, NH2 और NP5। वही क्या होता है हमारा सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मकता तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। अगला कह रहा है किसी परमाणु की विद्युत ऋणात्मकता उसके निम्नलिखित गुण को निर्धारित करती है। कोई परमाणु हो गया तो उसके कौन से गुण से हम बता सकते हैं कि वह सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, यानी कि किस तरह से पता लगेगा कि वह सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है। कोई भी परमाणु जितने इलेक्ट्रॉनों को अपनी ओर आकर्षित करेगा, जितनी तेजी से, स्पीड से, वही क्या होगा, उतना ही ज़्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होगा। तो हम कह रख कह सकते हैं कि क्या हो जाएगा, इलेक्ट्रॉन आकर्षण। इलेक्ट्रॉन आकर्षण गुण ये बताता है कि वह बहुत ही ज़्यादा कैसा है, इलेक्ट्रोनेगेटिव है। ठीक है, विद्युत ऋणात्मक है। नेक्स्ट कह रहा है L2 व्यक्त करता है। L2 का मान क्या होता है? भी जो N होता है, N ये आपको बताता है कि S, P, D और F। इसी के साथ L क्या बताता है? L बताता है S का मान जीरो होता है L के लिए, P का मान वन होता है और D का मान दो होता है और F का मान थ्री होता है। तो यहाँ देख लो L दो है तो मान कितना हो जाएगा, L का मान अगर दो है तो क्या कौन सा ऑर्बिटल आ जाएगा आपका, P orbital. तो हम कह सकते हैं यहाँ पर हमारा कौन सा ऑर्बिटल आ जाएगा, P orbital आ जाएगा। ठीक है, S P D, अरे भाई दो है तो D आएगा, सॉरी दो है ना, तो ये दो पे हमारा कौन सा आ रहा है, D, तो D orbital आ जाएगा हमारा। अच्छा, L के लिए S का मान कितना होता है जीरो और P का मान कितना होता है वन और D का मान कितना होता है दो बराबर L, तो दो ही दे रखा है, तो हम क्या कहेंगे ये हमारा क्या आ जाएगा, D orbital आ जाएगा। अगला कह रहा है, कह रहा है कौन सा यौगिक सब कौन सा यौगिक अधिक सहसंयोजक बंध बनाता है। तो इसमें ऐसा कौन सा यौगिक है जो सबसे ज्यादा सहसंयोजक युग मतलब बंध बनाएगा, इलेक्ट्रॉनों की साझेदारी जिसमें कौन सी यौगिक, परस्पर इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन देगा और एक इलेक्ट्रॉन आपका लेगा। तो हम जानते हैं कि ये जो हमारा लिथियम क्लोराइड होता है ये सबसे अधिक सहसंयोजक बंध बनाता है। यानी कि लिथियम के पास कितना इलेक्ट्रॉन होगा बाहरी कोश में, एक, और क्लोरीन के पास कितना इलेक्ट्रॉन होगा, एक कम होगा। तो ये क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन आसानी से ये आप अपनी शेयरिंग कर लेते हैं और सबसे ज़्यादा कैसा बनता है, कोवेलेंट बॉन्ड इनके बीच में बन जाता है। अगला कह रहा है हमारा अनिश्चितता का सिद्धांत प्रतिपादित किया था। अनिश्चितता का जो सिद्धांत था मतलब कि कोई भी कण हो या पार्टिकल्स हो तो उसकी यथार्थ कंडीशंस या यथार्थ पॉसिबिलिटीज, निश्चित कंडीशंस बताना उसकी कैसी है, मुश्किल है। तो यही क्या कहलाता है हमारा अनिश्चितता का सिद्धांत। एक ही बार में हम उसको नहीं बता सकते कि कण का वेग क्या है, कण की वेलोसिटी क्या है, कण कहाँ पर स्थित है और उसका द्रव्यमान कितना है, ये एक ही एक ही बार में नहीं बताया जा सकता है, ठीक है। तो ये आपका हाइजेनबर्ग नामक वैज्ञानिक ने दिया था। किसने दिया था? हाइजेनबर्ग नाम के वैज्ञानिक ने दिया था। नेक्स्ट कह रहा है, कह रहा है hydronium ion H three O plus कहते हैं इसको, की ज्यामितीय होगी। हाइड्रोनियम आयन की जो ज्यामितीय होगी वो कैसी होगी, एच थ्री ओ प्लस, ये एच थ्री हो गए और इस पर कैसा आ जाएगा, एक प्लस का चार्ज आ जाएगा। तो इसकी अगर हम ज्यामिति की बात करें तो ज्यामिति इसकी कैसी हो जाएगी, रेखी हो जाएगी। कैसी हो जाएगी, रेखी हो जाएगी, ठीक है। एच थ्री ओ प्लस की ज्यामिति कैसी हो जाएगी आपकी, रेखी हो जाएगी, ठीक। ये दोनों इस इस तरह से जुड़े रहेंगे और ये नीचे क्या रहेगा आपका ये, तो इसकी रेखी कैसी हो जाएगी आपको याद रखना है। हाइड्रोनियम आयन की रेखी कैसी होती है, ज्योमेट्री कैसी होती है आपकी, रेखीय। गलत, बिल्कुल गलत भाई। रेखी जब होती है जब आपके तीन एटम होते हैं, मान लो ए सी थ्री तो रेखी हो जाएगी। अब इसमें एटम आपको कितने दे रखे हैं, चार। जब चार एटम होंगे आपके तो कैसी हो जाएगी, समतल त्रिकोणीय होगी क्या? समतल त्रिकोणीय हो सकती है। देखो जरा, अभी हमने पढ़ा था दो तीन दिन पहले, समतल त्रिकोणीय पढ़ा था नहीं। समतल त्रिकोणीय कब होती है, जब उसमें कोई इलेक्ट्रॉन पेयर ना हो, ना ही इस पर कोई चार्ज हो, ठीक है। तो ये कैसी हो जाएगी आपकी, त्रिकोणीय पिरामिड हो जाएगी, ठीक है। कैसी हो जाएगी, त्रिकोणीय पिरामिड। ये आपके तीन हाइड्रोजन लगे हुए हैं और ऊपर क्या है, एक इलेक्ट्रॉनिक चार्ज है, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कम है। तो इसको अगर हम ऐसे बात करें तो ये क्या हो जाएगी आपकी, त्रिकोणीय। कैसी हो जाएगी, त्रिकोणीय पिरामिड। तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, बी हो जाएगा, ठीक है। ये रेखीय वाला ये बिल्कुल गलत है, ठीक है, इसमें आपको नहीं लगाना। नेक्स्ट कह रहा है, कह रहा है हीरे में कार्बन का विन्यास किस प्रकार का है। हीरे में जो कार्बन कार्बन श्रृंखला जुड़ी होती है वो किस तरह से जुड़ी रहती है, ये आपको बताना है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं कि जो हीरे में कार्बन श्रृंखला जुड़ी रहती है वो कैसी होती है, चतुष्फलकी होती है, ठीक है, टेट्राहेड्रल, ठीक। इस तरह से आप इसको बना सकते, इस तरह से ये अगले कार्बन से अटैच रहते हैं। कह रहा है सहसंयोज संयोजी कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण, इसको हम क्या कहते हैं, बी बी टी, क्या कहते हैं, B B T, balance bond अरे नहीं, ये तो संयोजी कोश इलेक्ट्रॉन, यानी कि इसको कहते हैं B S E P R, VSEPR theory के अनुसार कह रहा है प्रति, पर, प्रतिकर्षण युग्म क्या है? तो सबसे ज्यादा प्रतिकर्षण किसमें लगता है? लोन पेयर लोन पेयर, यानी कि लोन पेयर लोन पेयर में सबसे ज्यादा प्रतिकर्षण लगता है। उसके पास उसके बाद लोन पेयर और बॉन्ड पेयर में, उसके बाद बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में। तो ऐसा देख लो कि आपको कहीं दिखाई दे रहा है lone pair lone pair lone pair bond pair bond pair bond pair. तो ये देखो लोन पेयर लोन पेयर, यानी कि इसमें सबसे ज़्यादा होगा लोन पेयर बॉन्ड पेयर में उससे कम होगा, बॉन्ड पेयर बॉन्ड पेयर में सबसे कम होगा। तो हम कह सकते हैं कि आंसर इसका कौन सा हो जाएगा, आपका बी हो जाएगा, ठीक है। अगला कह रहा है कि किसी ठोस के विलायक में घुलने हेतु, किसी ठोस के विलायक में घुलने होती है, यानी कि कोई ठोस हमारा है, क्या है, कोई हमारे पास ठोस है, इसको अगर हम घोलें विलायक में, क्या करें, विलायक में घोलें, तो इसकी विलायक ऊर्जा तो ज़्यादा होनी चाहिए और जालक ऊर्जा कैसी होनी चाहिए, कम। जालक ऊर्जा यानी कि इसके बीच में जो बंध हैं, यानी कि अणु जैसे बंध द्वारा जुड़े हैं वो कितने पास पास हैं वही दूर होने चाहिए, ठीक है। और विलायक विलेयता कैसी होनी चाहिए, ज़्यादा। तो हम कह सकते हैं कि क्या हो जाएगा, विलायक ऊर्जा अधिक और जालक ऊर्जा कम होनी चाहिए, तभी हमारा ये क्या होगा, घुल जाएगा। और ये तो गलत हो गया ना, विलायक ऊर्जा अधिक होगी जालक ऊर्जा कम होगी जब भी घुलेगा ना, तो इसका आंसर आपका बी हो जाएगा, ये नहीं होगा, ठीक है। ये आपका आंसर, सॉरी, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। अच्छा, आंसर आपका बी हो जाएगा। जालक ऊर्जा कैसी होनी चाहिए, कम होनी चाहिए और इसकी विलायक ऊर्जा ज़्यादा होनी चाहिए, ठीक। तो यहाँ पर आपका ये आंसर हो गया। नेक्स्ट हमारा कह रहा है, अरे हो गया, चलिए नेक्स्ट कह रहा है निम्नलिखित किस यौगिक में हाइड्रोजन बंध है। अब ऐसा कौन सा यौगिक है जिसमें हाइड्रोजन बंध है? तो हाइड्रोजन बंध किसमें पाया जाता है, हाइड्रोजन फ्लोराइड, ठीक है। इसमें क्या पाया जाता है आपका, हाइड्रोजन बंध पाया जाता है। कह रहा है इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति के पुष्टिकर्ता थे, ऐसे कौन से वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये बताया था कि जो इलेक्ट्रॉन होता है वो तरंग की फॉर्म में रहता है, ठीक है, गति कर सकता है। तो ये हमारे जमदर जर्मर नाम के वैज्ञानिक थे जिन्होंने ये बताया था कि इलेक्ट्रॉन किसमें रह सकता है, तरंग की फॉर्म में रह सकता है, ठीक है। नेक्स्ट कह रहा है अगर n का मान तीन हो, l का मान एक हो, m का मान जीरो, क्वांटम संख्या वाले इलेक्ट्रॉन के लिए इलेक्ट्रॉन के लिए कक्षक चिन्ह है। L बराबर n बराबर अगर तीन है तो तीन पे क्या आता है आपका, s के लिए जीरो, n का मान तीन है, n बराबर कितना आपका तीन है, तो तीन में देखो s यहाँ पर L का मान कितना दे रखा है आपको, जीरो वन दे रखा है, ठीक है। S P और डी और यहाँ पर क्या हो जाएगा एस एफ। तो एल का मान जो है एस के लिए जीरो होता है, पी के लिए वन होता है और डी के लिए टू होता है। लेकिन यहाँ एल बराबर कितना दे रखा है, वन दे रखा है, तो एल बराबर वन के लिए क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। हमारा कक्षक क्या हो जाएगा, पी हो जाएगा। वो भी कौन सा होगा, थ्री पी। क्या होगा, थ्री पी। एम का मान जीरो दे रखा है, इसका कोई मतलब नहीं, तो हमारा क्या हो जाएगा, थ्री पी हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा आपका यूनिट हो गए चार। यहाँ पर हमने कितने यूनिट कंप्लीट कर लिए हैं, चार यूनिट यहाँ पर हमने जो है कंप्लीट कर रखे हैं, ठीक है। तो अगर आपको इन चारों, ये जो हमने एक पहली क्लास है, ठीक है, objective की या वेरी शॉर्ट वाली, तो इसका अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पीडीएफ का लिंक मिल जाएगा, जहां से आप अपनी पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, और वहां से आप अपना अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और सेशन को लाइक जरूर कर दें, ठीक है। और साथ ही साथ अपने उन सभी साथियों को शेयर कर दें जो BSc पार्ट वन सेमेस्टर वन के लिए तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। तो I hope कि इससे ज़्यादा आपको कुछ नहीं आएगा। अगर आप ये सब पढ़ लेते हैं अच्छे से तो आप कोई भी objective कोई भी छोड़ के नहीं आएंगे, ठीक है। बने रहिए हमारे साथ। Thank you.